Hello friend, welcome to my channel. आज हम स्वास्थ्य से जुड़ी बातों में सूखी खांसी यानी ड्राई कफ से राहत पाने के कुछ घरेलू उपाय के बारे में बात करते हैं। सर्दियों में सर्दी जुकाम का होना आम बात है, लेकिन इस मौसम में सूखी खांसी आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती है। सूखी खांसी को अंग्रेजी में ड्राई कफ कहा जाता है। इस समस्या से पीछा छुड़ाना आसान बात नहीं है। हालाँकि कई आयुर्वेदिक उपचार और नुस्खे सूखी खांसी से जल्द राहत दिला सकते हैं। सूखी खांसी को ठीक करने के ऐसे ही कई कारगर घरेलू नुस्खे हैं। सूखी खांसी को ठीक करने के नुस्खे के लिए आपको शहद, अदरक और मुलेठी की आवश्यकता पड़ेगी। यह सभी चीज़ें हर रसोई में बड़ी आसानी से मिल जाती है। इन सभी चीज़ों में हीलिंग प्रॉपर्टी मौजूद होने से यह खांसी ठीक करने के साथ इम्यूनिटी बूस्ट करने में भी मदद करती है। और अदरक में मौजूद फलेगम एंटी माइक्रोबियल गुणों से भरपूर है। शहद में डेम्यूलसेंट गुण मौजूद होने से ये गले को राहत पहुंचाता है। इसके अलावा मुलेठी खांसी को ठीक करने में काफ़ी मददगार होती है। सूखी खांसी ठीक करने के लिए आपको सबसे पहले एक चम्मच शहद में ज़रा सा अदरक का रस मिलाकर पी जाएँ। इसके बाद अपने मुंह में मुलेठी की छोटी सी डंडी रख सकते हैं। ऐसा करने से आपका गला नहीं सूखेगा। मुलेठी सूखे गले और खराश से राहत दिलाने का काम करती है। इसके अलावा दो चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाकर पिएं। रोज़ाना इस नुस्खे को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलता है। साथ ही पीपल की गांठ को पीसकर उसमें एक चम्मच शहद में मिलाकर खा लें। रोज़ाना ऐसा ही करें, इससे कुछ ही दिन में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। और अदरक की एक गांठ को कूटकर उसमें एक चुटकी नमक मिला लें और दाढ़ के नीचे दबा लें। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दें। पाँच मिनट तक उसे मुंह में रखें और फिर कुल्ला कर लें। और मुलेठी का चाय पीने से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसे बनाने के लिए दो बड़ी चम्मच मुलेठी की सूखी जड़ को एक मग में रखें और इस मग में उबलता हुआ पानी डालें। दस से पंद्रह मिनट तक भाप लगने दें। दिन में दो बार इसे लें। ध्यान रखें, अगर खांसी लंबे समय से आ रही है और साथ ही बलगम में खून निकल रहा है तो डॉक्टर से तुरंत ही ज़रूर सलाह लें। जब खांसी दो हफ्ते से ज़्यादा लंबे समय तक बनी रहती है तब इसका डायग्नोस्टिक टेस्ट कराना महत्वपूर्ण हो जाता है।
जब भी मौसम बदलता है तो सबसे पहले सर्दी खांसी जैसी बीमारी ही शरीर को दस्तक देती है। यह एक ऐसी समस्या है जो कभी भी किसी को भी हो सकती है, पर खांसी जब लंबे समय तक बनी रहे तो यह एक परेशानी का रूप ले लेती है। सूखी खांसी होने के कई कारण हो सकते हैं। किसी भी बीमारी के सही कारणों को पहचानने से ही उसका सही इलाज किया जा सकता है। इसलिए सूखी खांसी से छुटकारा पाना हो तो या पहले यह पता लगाना होगा कि यह खांसी आखिर किस कारण से हुई है। कभी कभी नाक और गले में एलर्जी होने से सूखी खांसी हो सकती है। कई बार धूल, मिट्टी, धुआँ या बदलते मौसम के प्रभाव से एलर्जी की शिकायत होने लगती है और सूखी खांसी छिड़ जाती है। या फिर अस्थमा या टीबी जैसे सांस की बीमारियों के चलते भी सूखी खांसी की शिकायत रहती है। और मौसमी बुखार, वायरल इन्फेक्शन, सर्दी, फ्लू आदि भी सूखी खांसी के कारण हो सकते हैं। और वातावरण की अशुद्धता और हवा में फैला जहर हमारी सांसों से फेफड़ों तक पहुंचकर खांसी की शिकायत बढ़ाता है। खांसी होने पर अपने पास अवश्य ही साफ रुमाल अथवा टिश्यू पेपर रखें और जब भी खांसी आए इनका प्रयोग करें। ऐसा करने से आपके मुंह से निकलने वाले संक्रमित कण दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाएंगे और आप भी सेफ रहेंगे। खांसी और उससे होने वाली गले की तकलीफ़ों से निजात पाने का सबसे पुराना और सबसे आसान नुस्खा है गर्म पानी के गरारे। सुबह और शाम एक गिलास गुनगुने पानी में एक चम्मच नमक मिलाकर अच्छे से गरारे करने से गले में कष्ट देने वाले कीटाणुओं का नाश हो जाता है और गले को आराम मिलता है। इसके साथ ही काली मिर्च हमारी रसोई का अभिन्न अंग है। यह केवल मात्रा एक मसाला ही नहीं बल्कि विशेष औषधीय वस्तु है जो किसी प्रकार की खांसी से छुटकारा दिलाने में अति गुणकारी है। एक चम्मच पिसी काली मिर्च को एक चम्मच देसी घी में भूनकर थोड़ा थोड़ा दिन भर चाटते रहने से सूखी खांसी में जादू सा आराम आ जाता है। इसके अलावा सूखी खांसी होने पर तुलसी, काली मिर्च, लौंग और अदरक की बनी मसाला चाय के सेवन से गले को बहुत आराम मिलता है। इसे पीने से गले और छाती का इन्फेक्शन दूर होता है और कुछ ही दिनों में खांसी से छुटकारा मिल जाता है। इसके अलावा आधा चम्मच प्याज के रस में एक छोटा चम्मच शहद मिलाकर दिन में दो बार लेने से सूखी खांसी झट से गायब हो जाती है। साथ ही लहसुन में एक प्रकार का एंटीबैक्टीरियल पदार्थ रहता है जो गले के सभी कष्ट तुरंत ही गायब करने में मदद करता है। एक कप पानी में दो या तीन लहसुन की कलियों को उबालें। हल्का ठंडा होने पर इसमें शहद मिलाकर घूंट घूंट पीने से सूखी खांसी में बहुत आराम मिलता है। इसके साथ ही नींबू विटामिन सी का बहुत अच्छा स्रोत है और विटामिन सी खांसी के इलाज का बहुत अच्छा साबित होता है। दो चम्मच नींबू के रस में एक चम्मच शहद मिलाकर दिन में चार बार लेने से गले की खराश दूर हो जाती है और सूखी खांसी से भी राहत मिलती है। और अदरक को खांसी के लिए बहुत उपयोगी माना जाता है। करीब एक इंच अदरक को कूट कर एक गिलास पानी में आधा रहने तक उबालें, फिर शहद मिलाकर घूट घूट कर पिए। और इन सब के अलावा हल्दी तो हमारी सबसे नज़दीकी साथी है। हमारी हर सब्ज़ी और हर खाने की रौनक होती है हल्दी। हल्दी में बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। ये एंटीसेप्टिक का खजाना है। इसके सेवन से चेस्ट के इन्फेक्शन में बहुत आराम मिलता है और खांसी कम होते होते पूरी तरह ख़त्म तक हो जाती है। रात को सोने से पहले गर्म दूध में चौथाई चम्मच हल्दी और स्वादानुसार चीनी मिलाकर पी लें और फिर बाहर हवा में न घूमें, बस सो जाएँ। और एक और तरीका, जैसे एक कप पानी में एक छोटा चम्मच हल्दी उबालें। इसमें चौथाई चम्मच काली मिर्च और एक चुटकी दालचीनी पाउडर मिलाएँ। कप में परोसकर एक चम्मच शहद के साथ घूट घूट कर के पिएँ। तो फ्रेंड, इस तरह से आप सूखी खांसी के लिए कुछ घरेलू उपाय अपना सकते हैं। इनसे आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। तो फ्रेंड, इस तरह से स्वास्थ्य से जुड़ी इतनी ही बातें और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुँच सके।